नमस्कार, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं ASHISH COMMERCE CLASSES। मेरे प्रिय साथियों, हम लोग अपने वीडियोस में बात कर रहे थे marketing की और marketing में हम लोग चर्चा कर रहे थे marketing practices in India की, यानी भारत में विपणन व्यवहार। इसमें हम लोग आज के वीडियो में समझेंगे कि सेवाओं का विपणन यानी Marketing of Services क्या होती हैं। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि सेवाओं के विपणन का अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या है और इसके साथ समझेंगे कि इसकी विशेषताएं या प्रकृति क्या है। फिर हम लोग समझेंगे कि सेवाओं का वर्गीकरण कैसे किया जाता है और उसके वर्गीकरण में कौन-कौन सी बातें आती हैं। इस तरीके से हम लोग सेवाओं के विपणन को समझेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि सेवाओं के विपणन का अर्थ क्या होता है, यानी meaning of marketing of services. यदि आपके पास कोई प्रश्न होता है तो निश्चय ही आप लोग अपने सारे के सारे प्रश्नों को बता सकते हैं। आपके सभी प्रश्नों का आंसर हम लोग जरूर करेंगे। अब बात करते हैं मीनिंग की। सेवाओं का विपणन सभी तरह से ग्राहकों की आवश्यकता और उनकी इच्छा पर निर्भर करता है। ये बात आप लोग समझेंगे। जिस तरीके से कोई भी ग्राहक चाहेगा कि उसे जिस तरह की सर्विसेज चाहिए उस तरह की सर्विसेज उसे मिल जाती हैं। जैसे मान लीजिए कोई अगर विद्यार्थी है, उसे चाहिए कि उसे teaching सर्विसेज चाहिए, तो क्या करेगा, वह teaching सर्विस को परचेज करेगा या फिर teaching सर्विस को लेगा। अगर उसे इंटरटेनमेंट सर्विस चाहिए तो क्या करेगा, वो एंटरटेनमेंट सर्विस लेगा। इस तरीके से सर्विसेज ग्राहकों की इच्छा पर निर्भर करती हैं। ठीक है, इसमें कंपनियों द्वारा अमूर्त संसाधनों का संवर्धन शामिल है और जो भी तमाम तरह की कंपनियां हैं वो क्या करती हैं, जो अमूर्त संसाधन हैं उनका संवर्धन करती हैं, यानी प्रमोशन करते हैं। अब मैं इसको समझाता हूँ। यदि कोई कंपनी है जो फिल्म बनाती है, गाने बनाती है, तो क्या करती है, वह उसका एडवर्टीजमेंट करती है, प्रमोशन करती है। अत्यधिक लोगों तक कोई भी इंफॉर्मेशन कंपनी का है वह पहुंचे, इसको हम लोग कहते हैं प्रमोशन या फिर प्रोडक्ट प्रमोशन कहते हैं। इसके लिए कंपनी अपनी तरफ से जो भी उसके पास अमूर्त संसाधन है, अमूर्त का मतलब आपको मैंने पहले ही बताया था, जिसका आकार नहीं होता है, जो मूर्त नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी एंटरटेनमेंट सर्विस है, मनोरंजन के संसाधन हैं, मैं एग्जांपल लेता हूँ, उनको कंपनी क्या कर रही है, इस एग्जांपल में प्रमोट कर रही है। ठीक है, जिसके अंतर्गत कंपनियां अपने ग्राहकों की आवश्यकता, इच्छा एवं मांग के अनुसार विभिन्न प्रकार की सेवाएं प्रदान करती हैं। क्लियर हो चुका होगा बात। आप लोग समझेंगे किसी भी सेक्टर में हम लोग अगर एग्जाम्पल को लेते हैं, मान लीजिए हम लोग एंटरटेनमेंट को लेते हैं, तो एंटरटेनमेंट सेक्टर में जो भी सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी कंपनी के द्वारा वो ग्राहकों की इच्छा पर निर्भर करेगी। और यहाँ पर जब कंपनी को ग्राहकों की इच्छा मालूम चल जाएगी, ग्राहकों की डिमांड पता लग जाएगी, तब वह कंपनी क्या करेगी, अपनी तरफ से उसी प्रकार से सर्विसेज प्रोवाइड कराती हैं। ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, समझा होगा कि जो भी मूवीज़ आती हैं, जो भी गाने आते हैं, एग्जाम्पल की मैं बात करता हूँ, तो जिस तरीके से लोगों का मूड होता है, जिस तरीके से हमारे आज का कल्चर है, जिस तरीके से हमारा आज का कल्चर है, उस तरीके से गाने भी मार्केट में आते रहते हैं। ठीक है, आप लोग इस बात को समझेंगे सर्विस के एग्जाम्पल में, teaching के एग्जाम्पल में, या फिर जो भी डॉक्टर की सर्विसेज हैं, या फिर किसी सीए की सर्विसेज हैं, किसी भी एडवोकेट की सर्विसेज हैं, ये सारे के सारी सर्विसेज इंक्लूड होती हैं। इनफैक्ट एडवर्टीजमेंट क्या है, एक सर्विस ही है। तो इसको भी आप लोग समझेंगे। जो भी तमाम तरह की एडवर्टीजमेंट कंपनियां होती हैं वो क्या करती हैं, marketing का भी क्या देती हैं, सर्विस देती हैं। क्लियर हो चुका होगा आप सभी को। अब बात करते हैं परिभाषा की। सेवाओं की परिभाषा यानी definition of services. Philip Kotler कहते हैं कि सेवा कोई भी ऐसा कार्य या निष्पादन है जो एक पक्षकार दूसरे पक्षकार को प्रस्तुत करता है। ठीक है, यानी सेवा क्या है, कोई भी कार्य है या फिर कोई भी कार्य है जिसका निष्पादन हो रहा है, जिस कार्य को ख़त्म किया जा रहा है, ठीक है, या फिर जिस कार्य को बनाया जा रहा है, जो एक पक्षकार के द्वारा दूसरे पक्षकार को, यानी एक पार्टी के द्वारा दूसरे पार्टी को दिया जा रहा है, सुपुर्द किया जा रहा है, या फिर उसे ट्रांसफ़र किया जा रहा है। आप लोग ऐसे समझेंगे। जो अमूर्त है तथा जिसके परिणाम स्वरूप किसी वस्तु का स्वामित्व नहीं मिलता। अब यहाँ पर आप लोग समझेंगे कि जो सेवा है वह क्या है, अमूर्त है, यानी उसका कोई भी वास्तविक आकार नहीं है। आप लोग कोई भी पेन खरीदते हैं तो पेन का क्या है, पेन का एक आकार है, कितना लंबा है, कितना मोटा है, ठीक है, तो इस तरीके से उसका आकार है। लेकिन अगर आप लोग किसी भी कंपनी से या फिर किसी भी सेक्टर में कोई भी सर्विस लेते हैं तो उसका आकार नहीं है, इसलिए हम लोग कहते हैं कि वह क्या है, अमूर्त है, जिसके परिणाम स्वरूप किसी वस्तु का स्वामित्व नहीं मिलता। और यहाँ पर जब वह अमूर्त है तो वहाँ पर किसी वस्तु का स्वामित्व तो कहाँ से मिलेगा भाई साहब? ठीक है, इसका उत्पादन किसी भौतिक उत्पाद से बंधा नहीं होता, ये बात आप लोग समझ चुके होंगे। मैंने अगर अमूर्त की बात की तो भौतिकता कहाँ पे यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, अमेरिकी विपणन संघ यानी अमेरिकन marketing एसोसिएशन कहता है कि सेवाएं वे क्रियाएं, लाभ व संतुष्टियां हैं जो विक्रय के लिए प्रस्तुत की जाती हैं। क्लियर हो चुका होगा। सेवाएं क्या हैं? क्रियाएं हो सकती हैं, लाभ हो सकता है, संतुष्टियां हो सकती हैं, जो विक्रय के लिए यानी बेचने के उद्देश्य से प्रस्तुत की जाती हैं, प्रेजेंट की जाती हैं कस्टमर के समक्ष, कस्टमर के लिए, या वस्तु के विक्रय के संबंध में उपलब्ध कराई जाती हैं, या फिर कोई भी वस्तु बेची जा रही है तो उस वस्तु को बेचने से संबंधित सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। जैसे मान लीजिए आप लोग देखते होंगे आरओ लगता होगा आपके घर में, या फिर कोई भी ऐसी मशीनरी लगती होगी, तो उस मशीनरी को लगाने के लिए सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। इन्वर्टर लगता होगा तो इन्वर्टर को लगाने के लिए कोई भी पर्सन आता होगा आपके वहाँ पे इन्वर्टर लगाता होगा, या फिर डिश एंटीना लगता होगा तो आपके वहाँ पे जो भी छतरी लगती होगी उसको लगाने के लिए कोई पर्सन आता होगा। तो क्या है, वह एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को लगाने के लिए, उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए, उस प्रोडक्ट की सेलिंग के लिए क्या की जाती है, सेवाएं दी जाती हैं, सुपुर्द की जाती हैं, प्रस्तुत की जाती हैं। क्लियर हो चुका होगा। अब यहाँ पे आप इस बात को समझ चुके होंगे सेवाओं के संदर्भ में। अब बात करते हैं सेवाओं की विशेषताएं या प्रकृति क्या होती है, यानी characteristics और नेचर ऑफ सर्विसेज। इसमें कुछ बातें इस प्रकार से हैं। पहला है, सेवा एक अमूर्त क्रिया है, यानी services is an intangible activity. अमूर्त क्या है उसको मैंने आपको पहले बता दिया हुआ है। दूसरा है अपृथकनीयता, यानी इनसेपरेबिलिटी। ठीक है, अब जो भी सेवा है उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, अलग नहीं कर सकते हैं। जो भी पर्सन है, मान लीजिए कोई डॉक्टर है, उस डॉक्टर से हम लोग उसकी जो सर्विसेज है उसको अलग थोड़ी कर सकते हैं। इस तरीके से कोई भी लॉयर है तो उसकी सर्विस को हम लोग उससे अलग नहीं कर सकते हैं। कोई भी इंजीनियर है, वह किसी भी मैप को बना रहा है, किसी भी डिजाइन को बना रहा है, आर्किटेक्ट मान लीजिए, तो वहाँ पर उस कंडीशन में उसकी सर्विसेज से हम लोग उसको अलग नहीं कर सकते हैं। उसी तरीके से मैंने आपको बताया कि कोई भी पर्सन है, टेक्नीशियन है, आपके वहाँ पे आता है, आरओ प्लांट लगाता है, तो उसकी सर्विस से आप लोग उसको अलग नहीं कर सकते, पृथक नहीं कर सकते। इसलिए यहाँ पर अपृथकनीयता पाई जाती है, यानी इनसेपरेबिलिटी पाई जाती है। ओके, अब बात करते हैं तीसरे की। सेवा एक निष्पादन है, वस्तु का निर्माण नहीं। सेवा पे क्या होता है कि कोई भी क्रिया की जाती है और सामने वाले को वह क्रिया या लाभ या संतुष्टि प्रदान की जाती है, किसी वस्तु का निर्माण नहीं होता है यहाँ पे सेवा में। Services is an performance not production of goods. ये बात आप सभी को बहुत अच्छे से समझ आ चुका होगा क्योंकि आप भी बीकॉम में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे मैं सारी की सारी बातें ऐसे बता के चलता हूँ कि आपके एग्ज़ाम में आप लोग जब जाएं एग्ज़ाम हॉल में तो यह सारी की सारी बात लिख सकें और, और आपको एग्ज़ाम में रिजल्ट बढ़िया मिल सके।
अब बात करते हैं चौथे की, प्रमापीकरण का अभाव यानी लैक ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन। अब यहाँ पर जो भी सेवा होती है यहाँ पर इसका प्रमापीकरण सही तरीके से नहीं हो पाता है, क्योंकि अगर हम लोग कोई भी गुड्स बनाते हैं उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि कौन सा एलिमेंट, कौन सा जो भी रॉ मटेरियल होगा कितना पड़ेगा, यह सारी की सारी बातें पहले से स्टैंडर्ड में होती हैं। लेकिन सेवा में कोई भी पर्सन किस तरीके से सेवा प्रोवाइड कर रहा है इसमें फ़र्क आ जाता है, अंतर आ जाता है। कोई भी टीचर्स है, अगर एक सब्जेक्ट को आज पढ़ाया, हो सकता है कि अगले दिन उससे बढ़िया पढ़ाए या फिर उससे ख़राब पढ़ा सकता है। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो सेवा होती है उसमें स्टैंडर्डाइजेशन नहीं हो पाता है सही तरीके से। कुछ तरीके से, कुछ हद तक कोई भी जो भी सर्विस प्रोवाइडर है वह सेवा बढ़िया देने का प्रयास करता है केवल। पांचवा है नाशवान अथवा असंग्रहणीय यानी पेरिसेबल और नॉन स्टोरेबल। यहाँ पर हम लोग सेवा को स्टोर नहीं कर सकते हैं और सेवा क्या होती है, नाशवान होती है। जैसे कोई डॉक्टर है, उसने आपको सर्विस दी, ठीक है, तो क्या आप लोग उसके द्वारा दी जाने वाली सर्विस को संग्रह कर सकते हैं या बचा सकते हैं? नहीं, आपको फिर से उस डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। क्लियर हो चुका होगा। आगे हम बात करते हैं सेवाओं के वर्गीकरण की यानी क्लासिफिकेशन ऑफ सर्विसेज। इसमें हमारे पास दो तरह की सेवाएं आती हैं। ए यानी पहला है उपभोक्ता सेवाएं यानी कंज्यूमर सर्विसेज और दूसरा यानी बी है औद्योगिक सेवाएं यानी इंडस्ट्रियल सर्विसेज। अगर हम लोग उपभोक्ता सेवाओं की बात करेंगे तो कुछ बातें हमें समझनी है। इसमें पहला आता है खान पान सेवाएं यानी रिफ्रेशमेंट सर्विसेज, दूसरा आता है होटल सेवाएं यानी होटल सर्विसेज, तीसरा आता है व्यक्तिगत सेवाएं यानी पर्सनल सर्विसेज, चौथा आता है परिवहन सेवाएं यानी ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, पांचवा आता है मनोरंजन सेवाएं यानी एंटरटेनमेंट सर्विसेज, छठवां आता है संचार सेवाएं यानी कम्युनिकेशन सर्विसेज और सातवां आता है बीमा व वित्तीय सेवाएं यानी इंश्योरेंस एंड फाइनेंस सर्विसेज। और भी तमाम तरह की सेवाएं हो सकती हैं, मैंने यहाँ पर इतना बता दिया हुआ है। आगे बात करते हैं औद्योगिक सेवाओं की यानी इंडस्ट्रियल सर्विसेज, जिसमें पहला है वित्तीय, बीमा, परिवहन इत्यादि सेवाएं यानी financial, insurance, transport services etcetera. दूसरा है प्रबंध विमर्श सेवाएं यानी मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज। तीसरा है भंडारण यानी स्टोरेज। चौथा है विज्ञापन व विक्रय संवर्धन सेवाएं यानी advertisement and sales promotion services और पांचवा है सुरक्षा सेवाएं यानी सिक्योरिटी सर्विसेज। तो मैंने अपने साथियों इस वीडियो में हमने समझा कि सेवाओं का विपणन क्या होता है। यदि आपके पास कोई प्रश्न है जरूर बताइए, आपके सभी प्रश्नों का आंसर हम लोग जरूर करेंगे। हम लोग फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।